नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त शुभास और आप देखरेंशू प्रेडिक्शन दोस्तों आज हम जिस टोपिक में बात करने वाले हैं वो है एसिया कप 2022 इस एसिया कप की वो घड़ी पहुंच चुकी है जिसका सब को वेशवरी से इंतजार था वो है फाइनल म्याच स् दोनों टीम की लास्ट मैच की बात करें तो इस वाली मैच में पाकिस्तान पहले बैटिंग करते हुए 121 रन बनाए 122 रन की स्री लंका को टारगेट दिये थे और यहार स्री लंका ने पांच विकेट से इस मैच को विन कर लिए अब दोस्तों शुरू करते हैं दोस्तों इ इंटरनेशनल के स्टाडिया में होने वाला इस वाली मैदान में टोटल 86 मैचे के लेगे हैं जबकि पहले बैटिंग करने वाली टीम 40 मैच में विन किये हैं और वहीं पर सेकंड बैटिंग करने वाली टीम 46 मैच में विन किये हैं और यहां की एवरेज स्कोर की बात करें त जबकि पहले बैटिंग करने वाली टीम दो म्याच में विन किये हैं तो चेस करने वाली टीम 6 म्याच में विन किये हैं दोस्तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल को जोईन कर लीजे यहाँ पे मैं आपको टॉट, सेशन और म्याचबिन और यह सरे चीज बिल्कुल फ्री में प्रोबाइड करता हूँ जबकि आप बाहर से पेड़ पे लेते हैं मेरा टेलीग्राम चैनल जोईन करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा अब दोस्तो वीडियो में आगे चलते हुए इन दोनों टीम की कैप्टेन की कमरीजन करके आपको बता देता हूँ यहाँ पे पेले स्रिलंका टीम की कैप्टेन की बात करे तो इनके कैप्टेन है दासुन संका जबकि दासुन संका ने इसी एसिया कप में 5 मैज कहलते हुए 109 रन बनाये हैं इनका स्ट्राइक रेट है 141.36 की और इनका एवरेज 22 देखने को मिला है और यहाँ पे पाकिस्तान की कैप्टेन की बात करे तो इनका कैप्टेन है बाबर आजम यहाँ पे बाबर आजम ने इस एसिया कप में 5 मैज खेलते हुए 63 रन बनाये हैं जबके इनका स्ट्राइक रेट है 110.36 की और इनका एवरेज है 13 दोस्तो आप मेरा इस यूट्यूब चैनल को प्लीज एक बार सस्क्राइब कर लिजे बेल आइकन को क्लिक करके ओल पे क्लिक कर दीजे जबकि हमारा सारा नया नया वीडियो आपके पास पहुंच सके दोस्तो हम आपके लिए ही मेनत करते हैं प्लीज एक बार आप इस चैनल को सस्क्राइब कर लिजे अब दोस्तो वीडियो में आगे चलते हो ये दोनों ही टीम की प्लेइंग 11 के बार में बता देता हूँ यहाँ पे पहले स्रीलंका टीम की प्लेइंग 11 की बात करे तो इनके उपनिंग में आते हैं पथम निशंका के साथ कुसल मेंडिस तीसरे नमबर में आते हैं दासून का गुंथली का चोथे नमबर में आते हैं धननजे डिसिलवा पांच नमबर में आते हैं भानू का राजपका छे नमबर में आते हैं दासून सनका साथ नमबर में आते हैं बनिंदू हसरंगा आठ नमबर में आते हैं चमेका करुनारतने नौ नमबर में आते हैं माहेश दिक्साना दस नमबर में आते हैं दिल्हान मदुसंका और ग्यारा नमबर में आते हैं प्रमोद मदुसान दोस्तो ये सारे खिलेरी स्री लंका टीम के त उस्तिल साहा, छे नमबर में आते हैं अशिब अली, सात नमबर में आते हैं महमद नवाज, आठ नमबर में आते हैं सदेव खान, नो नमबर में आते हैं महमद हसनेनी, दस नमबर में आते हैं हरिस रोफ, और दोस्तो लास्ट में ग्यारा नमबर में आते हैं नसिम साहा, यह स पे स्री लंका टीम ने आठ मैंच में विन किये हैं दोस्तों इन दोनों टीम की लास्ट पांच टीटोंटी की बात करें तो इस पांच मैंच में से पाकिस्तान ने एक मैंच में विन किये हैं झाल झाल झाल